Forever living products company में कैसे ज्वाइन हो सकते हैं, आप अपने आप ही फॉरएवर में कैसे ज्वाइन हो सकते हैं बिना किसी हेल्प के। जी हाँ, सबसे पहले आपको फॉरएवर की वेबसाइट पे आना है। उसके लिए आपको जो गूगल है वहाँ पर आपको डालना है। सबसे पहले आपको गूगल पे आना है और यहाँ पर आपको डालना है forever living products. Forever living products जैसे ही आप यहाँ डालेंगे, आप देखेंगे यहाँ पर आपको साइट दिख जाएगी, forever living products distributor, forever living product com login, forever living product distributor in Jabalpur. तो आपको Forever Living प्रोडक्ट्स ही लिखकर उस पर सर्च करना है और जैसे ही आप सर्च पर जाएंगे आपको यहाँ पर एक साइट मिलेगी Forever Living प्रोडक्ट्स की, foreverliving.com की। तो सबसे पहले आपको क्योंकि ज्वाइन करना है तो ज्वाइन करने के लिए सबसे पहले आपको ज्वाइन ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप जैसे ही ज्वाइन ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके पास एक ऐसा फॉर्मेट ओपन होके आ जाएगा जो कि फॉरएवर की साइट का है। यहाँ पर आपको लिख कर आ रहा है कि दिस वेबसाइट यूज़ कुकीज़। तो सबसे पहले आपको एक्सेप्ट ऑल कुकीज़ करना है क्योंकि कुछ ऐप्स के थ्रू इसको हम ओपन करते हैं। जैसे ही आप ज्वाइन पे क्लिक करेंगे आपका इंटरफेस foreverliving.com की तरफ से आपको फॉरएवर एक फॉर्म फिल करने के लिए देगा। ये फॉर्म आपको खुद फिल करना है और आपको कुछ नहीं करना है, किसी को पैसे नहीं देने हैं। और जैसे ही आप फॉर्म फिल करेंगे वैसे ही आपकी आईडी बन जाएगी। जी हाँ, सबसे पहले आता है पर्सनल इन्फॉर्मेशन। पर्सनल इन्फॉर्मेशन में आपके पास तीन ऑप्शन आते हैं, mister, missus and miss. Mister that means male हैं, मिसेज दैट मीन्स आप शादीशुदा हैं तो मिसेज पे क्लिक कर सकती हैं। और अगर आप स्टूडेंट हैं या जॉब पर्सन हैं जिनकी मैरिज नहीं हुई है और गर्ल हैं तो आप मिस पर टिक कर सकती हैं। तो जिस तरह आप, मैं एक हाउसवाइफ हूँ, मैंने आ, अपना मिस पर क्लिक टिक किया है और मैरिड हूँ। तो अब यहाँ आता है दूसरा ऑप्शन आता है मैरिटल स्टेटस, मतलब आप शादीशुदा हैं या नहीं हैं। शादीशुदा हैं तो मैरिड पर टिक करेंगे और नहीं है तो S I N G L E single पर आपको टिक करना है। और जैसे ही आप ये टिक कर लेते हैं उसके बाद आपका जो भी आधार कार्ड के अकॉर्डिंग फर्स्ट नेम आता है वो आपको यहाँ भरना है। और जैसे आप देख रहे हैं कि यहाँ जहाँ पर भी ये स्टार टाइप का बना हुआ है, दैट मीन्स ये इन्फॉर्मेशन तो आपको ज़रूर ही भरनी है। First name, last name, email. Email जो आप, आपका जो ईमेल एड्रेस होता है जिस पे आप काम करते हैं, जैसे मैंने यहाँ भर दिया है अपना नाम Shalini, last name Yadav, email ID मैंने भर दिया है अपना वन।
और मोबाइल नंबर भी मैंने यहाँ पे भर दिया है। और क्योंकि नॉर्मली ये मेरा आई ईमेल आईडी और जो मोबाइल नंबर है ये इसलिए आ रहा है क्योंकि मैंने ऑलरेडी अपना फॉरएवर में आईडी बना लिया है, इसलिए मेरे जो ईमेल आईडी है और फ़ोन नंबर है वो बता रहा है कि आपकी इस नंबर से ईमेल और आईडी बनी है। लेकिन आप फर्स्ट टाइम बनाएंगे तो ये ऑप्शन, ये आपका जो रेड लिख कर आ रहा है ये नहीं आएगा क्योंकि आप फर्स्ट टाइम बनाएंगे। और अल्टरनेट में आपके पास अगर नंबर है तो आप फिल कर सकते हैं, अदरवाइज़ नहीं। और यहाँ पर आपको पासवर्ड डालना है। पासवर्ड आपको ऐसा डालना है कि एक कैपिटल लेटर में होना चाहिए। देखिए जैसे मैंने, मैं डाल रही हूँ एक कैपिटल लेटर में, that means इसमें ये बता भी रहा है कि आपको एट करेक्टर का डालना है, एटलीस्ट एक अपर केस होना चाहिए। अपर केस मतलब होता है कि कैपिटल लेटर, एक कैपिटल लेटर में और एक स्मॉल लेटर में होना चाहिए। उसके अलावा आप नंबर यूज़ कर सकते हैं और आपको comma, single quote, double quote ये सब आपको इसमें नहीं डालना है। तो अभी हम पासवर्ड बनाते हैं। पासवर्ड बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एस लिखा है, दैट मीन्स कैपिटल लेटर में। उसके बाद आप कोई भी नेम अपने अकॉर्डिंग उसमें लिख सकते हैं। अब मैंने लिखा है एस ग्रोथ। अब मुझे यहाँ पे नंबर भी डालना है और कुछ सिंबल्स भी डालने हैं, तो मैं ऐसे डालकर, और यही कंफर्म पासवर्ड में भी मुझे यही पासवर्ड डालना है जो मैंने आपका ऊपर पासवर्ड में जो मैं डाल रही हूँ। कंफर्म में भी हमें वही पासवर्ड डालना है जो मैंने ऊपर डाला है। आप देख रहे होंगे कि आप यहाँ से आँख को ओपन करके देख सकते हैं कि आप जो लिख रहे हैं वो सही लिख रहे हैं या नहीं लिख रहे हैं। यहाँ पर मैंने हर चीज़ को लिया है, देख रहे हैं आप, यहाँ लिखा है कैपिटल में भी यूज़ किया है, कुछ आपका स्मॉल लेटर भी यूज़ किया है, नंबर्स भी यूज़ किए हैं और आपका ये वन टू थ्री जो भी नंबर्स है वो भी यूज़ किया और कुछ सिंबल भी यूज़ किए हैं। उसके बाद हम यहाँ पे कोई सिंगल कॉमा डबल कॉमा वाली चीज़ें नहीं डालेंगे। अब यहाँ नेशनैलिटी इंडियन ही है हमारी और डेट ऑफ बर्थ में आप डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के लिए जो भी डेट ऑफ बर्थ है आपकी उसमें आपको जैसे यहाँ जुलाई 2006 लिख रहा, अगर आप 2006 के बाद के आपका जो डेट ऑफ बर्थ है तो आपका जो एरो आपके सीधी हाथ की तरफ जो दिख रहा है वहाँ पर आप इसको जब एरो को टिक करेंगे तो ये बढ़ता जाएगा 2007, 2008, 2009, 2010, 11। अगर आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो 2011 में है तो आप 2011 कर सकते हैं। अब आप देख रहे हैं यहाँ दिसंबर लिखा है, लेकिन आपका दिसंबर नहीं है, आपका 2011 जनवरी है, तो आप जब राइट साइड का एरो को जब आप क्लिक करेंगे तो देख रहे हैं यहाँ पर आपका मंथ चेंज हो रहा है। तो मंथ चेंज होने पर आप मंथ यहाँ से सेट कर सकते हैं जनवरी 2011 और डेट के लिए आपको यहीं पर जो भी यहाँ डेट दिख रही है 11 तो यहाँ पर डालना है। इस तरह आपका ये डेट ऑफ बर्थ आपका सेट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस डालना है, जो भी आपका आधार कार्ड के अकॉर्डिंग आपका एड्रेस है, घर का एड्रेस वो डालना है और आपका पिन कोड। जैसे ही आप अपने पिन कोड डालेंगे वैसे ही ऑटोमेटिकली ये आपका जो भी स्टेट है उसका स्टेट, सिटी और कंट्री अपने आप ऑटोमेटिकली ये अपने आप फिल कर देगा। उसके बाद आपको आना है यहाँ पर स्पॉन्सर आईडी में। स्पॉन्सर आईडी आप अगर आप जुड़ रहे हैं तो आपको एक स्पॉन्सर आईडी की ज़रूरत होती है, जो स्पॉन्सर आईडी आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पर नंबर लिख सकते हैं nine one nine one zero seven zero two four zero six five one nine. आपको एक स्पॉन्सर आईडी की ज़रूरत होती है तो आप ये स्पॉन्सर आईडी मुझसे आ, मेरे नंबर पे कांटेक्ट करके भी मांग सकते हैं, या आप किसी और जिसके साथ भी आप फॉरएवर बिजनेस करने के लिए इंटरेस्टेड हैं, जो आपको प्रॉपर गाइड करे, आपको अच्छे से ग्रोथ कराए, फॉरएवर की हर पॉलिसीज़ के बारे में उनको इंफॉर्मेशन हो, आप कैसे पैसे कमा सकते हैं उसके बारे में वो आपको बताएं, तो आप उनके साथ भी ज्वाइन कर सकते हैं। आप अगर ऑटोमेशन में वर्क करना चाहते हैं, विदाउट कॉलिंग वर्क करना चाहते हैं, तो आप इस स्पॉन्सर आईडी को भी यूज़ करके अपनी आईडी बना सकते हैं, जो कि फ्री में आप बना रहे हैं। Nine one zero seven zero two four zero six five one nine. इस पर जैसे ही आप स्पॉन्सर आईडी पे आप स्पॉन्सर आईडी करते हैं और नीचे आकर यहाँ पर आपको करना है I agree F B O agreement and essence, और यहाँ से आपको सबमिट कर देना है। और जैसे ही आप सबमिट करेंगे आपकी आईडी बन जाएगी और आपके पास एक मैसेज ईमेल पर आ जाएगा कि आपकी आईडी बन गई है और आपका फॉरएवर का जो आईडी नंबर है, जो कि 12 डिजिट का आईडी नंबर होता है, वो आपको आपके ईमेल आईडी पर जो भी आपने डाला है उस पर आपको मेंशन हो जाएगा। अब मैंने सबमिट किया है तो मुझे यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें रेड में दिखा रही हैं। क्यों दिखा रही हैं? क्योंकि मैं अपने ही नाम की आईडी बना रही हूँ जो कि फॉरएवर में ऑलरेडी बनी हुई है, इसलिए ये चीज़ें दिखा रही है। अगर मैं यहाँ पर ईमेल चेंज कर देती हूँ, मोबाइल नंबर चेंज कर देती हूँ और यहाँ पर अपना डेट ऑफ जो भी हमारा मेरा परमानेंट एड्रेस है उसको फिल करके अगर जैसे ही मैं सबमिट पर क्लोज़ करूँगी वो आईडी मेरी बन जाएगी। तो इसी तरह आप भी अपनी फ्री में आईडी बना सकते हैं और आईडी बनाने के लिए केवल एक स्पॉन्सर की ज़रूरत होती है। स्पॉन्सर आईडी, जैसे कि ये मेरा स्पॉन्सर आईडी, आप इसको यूज़ करके भी किस अपनी आईडी फ्री में अपने आप बना सकते हैं, मोबाइल पे बना सकते हैं, उसके लिए किसी को पैसे देने की ज़रूरत भी नहीं है।
सो फ्रेंड, ये पूरी ये पूरा हमने पर्सनल इन्फॉर्मेशन डाल दिया है और पर्सनल इन्फॉर्मेशन डालने के बाद हमने ये पूरी चीज़ें डालने के बाद जब हम यहाँ पर सबमिट करते हैं, जैसे ही आप सबमिट करते हैं, सबमिट करने के बाद आपका एक ईमेल आता है। ईमेल पे आप चेक कर सकते हैं, जो ईमेल आपने डाली उसमें ये ऐसा दिखता है कि वेलकम टू द फैमिली और अब आपको केवाईसी करनी है। तो आप अपने एक्टिव ईमेल जो भी आपने डाला उसको चेक करेंगे तो आपके पास भी ऐसे ही एक फॉर्मेट लिख कर आएगा कि कंग्रेचुलेशन, आपका आईडी नंबर ये है और अब आप केवाईसी कर सकते हैं। इसी तरह आप भी अपनी फ्री में आईडी बना सकते हैं और आईडी बनाने के लिए केवल एक स्पॉन्सर की ज़रूरत होती है। स्पॉन्सर आईडी, जैसे कि ये मेरा स्पॉन्सर आईडी, आप इसको यूज़ करके भी किस अपनी आईडी फ्री में अपने आप बना सकते हैं, मोबाइल पे बना सकते हैं, उसके लिए किसी को पैसे देने की ज़रूरत भी नहीं है। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में कि आप आईडी बनाने के बाद आपको और क्या प्रोसेस करनी है और आपको केवाईसी कैसे करनी है। केवाईसी करने के लिए आप मेरे प्लेलिस्ट पे जाके मेरी वीडियो को देख सकते हैं कि फॉरएवर में केवाईसी कैसे करें। तो आशा करती हूँ आप फ्री में अपनी आईडी खुद बनाएंगे, किसी को पैसे भी नहीं देंगे। और अगर आपको मेरे साथ ज्वाइन होना है तो तुरंत मेरे साथ ज्वाइन होइए, foreverliving.com पे जाइए, वहाँ पर ज्वाइन ऑप्शन पे क्लिक करिए, अपने फॉर्म को भरिए, ये स्पॉन्सर आईडी नंबर भरिए और मेरे साथ ज्वाइन होइए ग्रोथ करने के लिए फॉरएवर में ऑटोमेशन के through, without calling, without DM. So let's grow with Forever family. Bye and take care everyone.